नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में तो इस वीडियो में हम आपको किनोरी शादी के कल्चर के बारे में बताने का प्रयास करेंगे इस कल्चर को जाने के लिए हम आज जा रहे हैं नातपा गाउं जो की लोर किनोर के नीचार ब्लोक का एक पार्ट है नातपा का नाम आप सभी ने पहले काफी जगा सुना ही होगा क्यूंकि यहाँ पर हिमाजल का सेकिन लार्जेस नातपा जाकडी हाइडरो बोजेक्ट है इसी वज़े से कुछ महिने यहाँ पर टेंपरेचर काफी लो रहता है और बरह बारी और लेंड्स लाइड की वज़े से के बार रास्ते भी बंद हो जाते हैं हमारे पास क्यूंकि XUV300 है इसलिए हम तो आसानी से नातपा गाउं तक पहुंच जाते हैं किनोरी शादी में मुझे सिर्फ दो हिक चीजे पसंद आई एक किनोरी म्यूजिक दूसरा किनोरी डांस डांस के बिना तो किनोरी शादी अधूरी है कि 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 तूसरा कि अधूरी में शचर आई इसलिए हम तो आई धिसलिए पाक चीजेर प्लेग करते हैं कि अधूरी शादी में तो कि भी जए Kundal chef किनोरी में तो consumo dches में किनोर में तीन तरह की शादी अक्सर देखने को मिल जाती है छोटी शादी, बड़ी शादी और एक बूरी शादी छोटी शादी में सिंपल सा लड़की को भगा के ले आते हैं और घर पर थोड़ा सा फंक्शन रख लिया जाता है बड़ी शादी में पूरी रिती रिवाजों के साथ लड़के को दूला बना कर बारात में बैंड बाजे के साथ शादी किये जाती है बूरी शादी का connection चोटी शादी से है जिसने भगा के शादी की होती है वो जिन्दगी में कभी भी बड़ी शादी कर सकते हैं बूरी शादी के टाइम पर दुलहन को वापिस उसके माई के भीज दिया जाता है और वापिस से लड़के को अच्छे से दूला बनाकर बेंट बाजे के साथ वापिस से पूरे रीती रिवाजों के साथ फिर से दूलहन को उसी तरह से शादी करके वापिस अपने घर लाया जाता है किनोरी शादी में आप जैसे ही पहुंचते हो आपका स्वागत होता है केतली में पानी और चाय पिलाने से लेकिन बाद में पता चला कि ये तो किनोरी फ्रूट वाइन है तो इस चीज़ से हमारा कोई संबदना होने की जैसे हम इसे वापिस कर देते हैं फाइनली काफी वेट करने के बाद चाय आ जाती है आए अब हम कुछ बुजूर्ट लोगों से भी किनोरी शादी के बारे में जानने का प्रयास करते हैं जैसे घर में जिनने भी बच्चे हैं सिर्फ एक ही ही शादी करवाते हैं नाई दो की कदर मला क्या हिसाब रहता है तो इसाब क्या है कि अब दो तक बड़ी शादी करनी है बराव पुराव करना है लोगों ने उसके बाद लोगों की दूसरी तीसरी करें तो अपनी मर्जी है कि जाओ लोग बरीगे या ना बरीगे या तो जैसे किनोर की शादीयो में जो मेंटीश होती है वह बक्री ही टाहिसाद है लग मग हिसाब मतलब देख करके ukता है कि जैसे जनसंक्याजितनेा है कि या दो कुंटल लगना है दून कुंटल लगना है माल ॉ आप में कितना मेरा नाम राईशिन भार्भा, मैं हूँ भाव विल्ली यंपा से किन सवर मेरी मेरी जहां पर नाता है आपके वाली मेरीज कैसे हुई थे लव मेरीज ज़्ये से किन और में कल्चर रहता है ना बहा के शादी करने वाला यह कल्चर तो नहीं है यह तो जैसे आपकी लव मेरीज वी ना तो आप बिना मतलब जैसे शादी बड़ी शादी होती है वैसा कुछ नहीं हुआ आप सिदे ही अपने हजबन के साथ यह आपे आगे तो कितने टाइम तक आप रहे यह आपे हैं मतलब शादी कब हुई फिर कितने दिन पहले है एक दिन पहले है वो तो सब को पताये कि नुड़ी मेंधिश होती है मेत मतन हुआ हैं यह सौट वाठ ने कि फ्रिटाइख लोगता है प्रभा मेंं पे साथा चिन के लोग in tech कहां थिल निक यह खाने कर थी जगा ठंडी जलती जब आपकी चादी इस तो मेरत बहुत कम्तिर मतलब हमारे क्ल्चर में ऐसा होता है कि लड़के वाले जाते हैं लड़की के घर में देखते हैं पसंद करते हैं बोतल पुजा होती है और वो बोतल उसी लड़की के घर में रखी जाते हैं जैसे बाहर तो होता है कुल्ली मिलाते हैं जैसे कुछ नी होता ह यहां पर रखी जाती है बोतल अच्छा उसको रखे तो नहीं रखेंगे ना अब जिसको दीओ तो पी लेंगे ना वहाँ पर पी लेगे मतलब एक कल्चर होता है न ऐसा की मतलब लड़के वालों से कि वो तर लड़के वालों के घर में दे दी पूजा कर दी यहां पर हमारे कि भी नहीं होता है अप पर किनवर में होता है अप लोग कहा मिलें होता कि अरुक तर दे रॉक रूख कुमने इसके बाद इसके बाद और तो यह जो बड़ी शादी है कितने टाइम बात कर रहे हैं अगर लड़के के घर के हिसादी तीन दिन चलती है पहले दिन मामा स्वागत होता है अगर दिन बाराज जाती है और शादी होती है और दुलहन को शादी करके घर ले आया जाता है और तीसरे दिन बैलिंग होती है जिस दिन लेन देन होता है तो जो भी पैसा कपड़े या जेवर दुला दुलन को देना होता है उसको बैलिंग वाले दिन दे दिया जाता है और उसको एक कॉपी में लिख भी दिया जाता है क्योंकि जिन जिन लोगों ने जो जो चीजे दी ह होती हैं उन सभी चीजों को उन लोगों को वापिस भी करना होता है जब उनके खुद के घर में भी फंक्शन होगा तो नोर में कौमन मेरीज का भी कल्चर रहा है पुराने जमाने भाईयों में प्यार महुबत बनाया रखने के लिए बहुत से भाईयों की शादी एकी लड़ किसे शादी करना ज़्यादा पसंद करता है। फकता है। पहले की एक सादी होती थी पगहाने के भी शादी के रिवाज होता था। त्विखी लेरीवक्त के साथ कुतम हो गया। मेलेगे थेँ आरेयेँ मेथ सेछो Estado में पसंद करें आएए। और उसमें किसी परकार कावण और किसी परकार का कायन इंदेल के लुए तति देली जैसे शीक्षा आद हम नीुकता आगे और जैसे में डूर दोर दोराज मों रिकास होता रहा उस भीकिस में जादी में बदलाव गया और यहां पर एक चीज़ देखने को मिलता है कि यहां इस प्रकार का जो आजकल का जो आदुनी करने जो शेहरों में वो नहीं होता है कि आपका लड़का कितना पड़ा दिखा है आपकी लड़की कितनी पड़ी देखी नहीं ती यहां समुदाय में यह देखा जाता है कि आप कि अगयों तरफी मंठा जैगा ऊसमें पहले की टांब में तो लड़की नहीं तो टो-टो चैनल दीड़ियों आपस में नेकरन आगया आगे कि लड़की को आपस प्पता नहीं होता था लड़के को भी पता नहीं हो हुई था कि मेरी शागी हो रिये है ठीक है अर वह दो हैं धिर टो्स संभी के वी जो हो जाता था और बोतर को जाता था आः इução एक यह पहले की तो पू बॉलोक में जो है बहुत लामाओं से द्वारा जो बहुत के द्वारा जो डिट निकाला गया तो मानमे अब शादी में नहीं चीजे आगी अब पहले तो आपका वादी अंतर उता था आपका बैंड भी नहीं थे बैंड बाद में आए लाड़े के साथ ट्रडिशनल आपका बैंड आगे अब आपका बीजे भी आगे आगे वेवस्ता और दीरे देरे चलते रहें लेकिन अभी भी जो किनोर के अंदर में दूला है आप देखते हूंगे कई बसे अब तो शीरा भी चलता पहले शीरा नहीं होता था पगड़ी होता था और फिर आपना जो अबी वर्तमान में हमारे नेकमंडारी के शादी हुए थी उन्होंने वो स्ट्रेस अब को जो है लेकर चले थी अपने एडिया में देवी देप्ताओं के द्वारा और जान देवी देप्तानी है वह बहुत के द्वारा पहले तो कॉमन मैरेज हुआ करता था था जैसे हम छ स्ट्राना हो यहां अब एकता बनाई रखने के लिए इसली होता था और धेरी देरे जैसे शिक्सित वर्त होते गए और फिर बहार प्लायन होते लिए तो फिर हम एकल में चलेगे अब सबके अपने अपने जो है शादिय रोते है यहां शादी में आदान प्रदान होता है तो पहले तो आदान प्रदान में आपका क्या एक दूरुपे होता था आप तो आज को आपको सोना दिया तो आपने सोना ही दिन है आज का सोना अगर 40,000 चल रहा है तो आज के दस साल के बाद उसका पता नहीं कितना होगा तो इसको देखते हुए जो बड़ी शादी में प्रतिबंद कर दिया गया है खासकर कि अब बड़ी शादी एक ही करा दो बाकी रिशेप्शन तैपर आपने जिकर कि है कि कॉमन मेरीज में जो बच्चे होते हैं उसको किस पकार से जो है डिवाइट करत हुँँद कि उसमें उने इस्ट इस वाले का लड़का है और वह जाते अब अगरा है बड़ा हुई जो बड़ा और हमारे किनोर के जो एकता की पारिष्टा को पेसाता है और जो लड़की ने कहा कि ये है तो वो चड़ाई हाता है तो बेगर मार तंकी ओ बाये हाँ तंकी अधिया मार थे ताह देए अधिया थे प्रह्ति आया हाँ उर्ट लो नाली तो ले आजपाया देश्च ने खरता है बोलो ना दी तो